नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभी और आप देख रहे हैं Tech Unboxing. एंड गाइस, आज के इस वीडियो में हम अनबॉक्स करने वाले the leanest and the meanest monster from Samsung Galaxy, जो है M52 5G। And guys, ये बहुत ही slim and compact form factor में आपको ये डिवाइस देखने मिलता है। एंड यस, इसके अंदर उन्होंने 11 5G bands भी प्रोवाइड किए। उसके अलावा यहाँ पे आपको सुपर एमोलेड 120 हर्ट्ज का डिस्प्ले भी देखने मिलता है। एंड गाइस, ढेर सारे और भी फीचर्स एंड फंक्शंस है जिन्हें हम आगे जाके वीडियो में चेकआउट करेंगे। एंड यहाँ पे इस डिवाइस को मैं यूज़ कर रहा हूँ पिछले कुछ दिनों से। एंड यहाँ पे मैं फॉर श्योर बोल सकता हूँ ये है the best M series device till date जिसे मैंने यूज़ किया है। तो बने रहिए हमारे साथ and let's get started with the unboxing. So guys, ये है Samsung Galaxy M52 5G का बॉक्स पैकेजिंग। एंड गाइस, जैसे हम इसे अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले यहाँ पे वो एक्चुअल डिवाइस आपको देखने मिलता है। एंड इनिशियल फर्स्ट इंप्रेशन बहुत ही ज़्यादा light weight and slim form factor में आपको ये देखने मिलता है। तो इसे फिलहाल हम रखते साइड में। एंड नीचे की तरफ यहाँ पे उन्होंने 15 वॉट्स का पावर चार्जिंग ब्रिक भी प्रोवाइड किया है। एंड फिर यहाँ पे आपको type A to type C cable भी इसकी देखने मिलती है। एंड यहाँ पे दूसरे कंपार्टमेंट में उन्होंने इसका सिम इजेक्टर टूल और कुछ यूजर मैनुअल्स भी प्रोवाइड किए हैं। तो गाइस, सबसे पहले यहाँ पे इसके ऊपर का जो प्लास्टिक रैप है उसे हम रिमूव करते हैं, पीछे का जो स्टिकर है उसे भी रिमूव करते हैं। एंड आप देख सकते हो बहुत ही स्लिम फॉर्म फैक्टर में ये डिवाइस आपको देखने मिलता है। तो यहाँ पे हम करते हैं इसे पावर ऑन एंड करते हैं इसमें सारी चीजें सेटअप। सो गाइस, ये है वो एक्चुअल डिवाइस। तो यहाँ पे सबसे पहले हम बात करेंगे इसके फिजिकल ओवरव्यू की। तो यहाँ पे उन्होंने इसमें ब्लेजिंग ब्लैक कलर प्रोवाइड किया है जो कंप्लीटली यहाँ पे ग्लॉसी फिनिश के साथ आता है। बैक पैनल आपको कंप्लीटली ग्लॉसी फिनिश में देखने मिलता है with texturise finish. And guys, ये बहुत ही स्लिम फॉर्म फैक्टर में आपको देखने मिलता है। एंड इसकी थिकनेस निकल के आती है सिर्फ और सिर्फ 7.4 mm की। वेट को लेके अगर मैं बात कर रहा हूँ ना तो 173 ग्राम्स का इसका टोटल वेट निकल के आता है। एंड यहाँ पे फ्रंट डिस्प्ले में उन्होंने कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 प्रोटेक्शन भी इसमें प्रोवाइड किया है। पोर्ट्स को लेके अगर मैं बात कर रहा हूँ ना तो नीचे की तरफ यहाँ पे आपको स्पीकर, एक टाइप सी पोर्ट, एक माइक, लेफ्ट हैंड साइड पे यहाँ पे सिम टूल जिसमें आप इंसर्ट कर सकते हो दो सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड। ऊपर की तरफ यहाँ पे secondary noise cancellation mic, right hand side पे यहाँ पे वॉल्यूम रॉकर एंड एक पावर ऑन बटन आपको देखने मिलता है जिसके अंदर उन्होंने फिंगरप्रिंट स्कैनर भी प्रोवाइड किया है। एंड यहाँ पे जो फिंगरप्रिंट स्कैनर है ना बहुत ही ज़्यादा रिस्पॉन्सिव है, आप देख सकते हो विद इन अ सेकंड आपका फोन यहाँ पे अनलॉक कर देता है। सो गाइस, यहाँ पे जो बिल्ड है ना इस पर्टिकुलर डिवाइस की बहुत ही बढ़िया निकल के आती है। एंड यस, ये जो ग्लॉसी बैक पैनल है ना इसके ऊपर आपको फिंगरप्रिंट स्मजेस फॉर श्योर देखने मिलेंगे क्योंकि ग्लॉसी फिनिश में आता है। एंड यहाँ पे उन्होंने 3.5 mm का जैक भी इस डिवाइस पे मिस आउट किया है। एंड यस गाइस, उसी के साथ हम बढ़ते हैं इसके डिस्प्ले की तरफ। तो यहाँ पे उन्होंने 6.7 इंच का इन्फिनिटी ओ डिस्प्ले इसके अंदर प्रोवाइड किया है जो है कंप्लीटली एक सुपर एमोलेड प्लस डिस्प्ले जिसका रिफ्रेश रेट है 120 हर्ट्ज का। एंड गाइस, डिस्प्ले बहुत ही ज़्यादा स्मूथ फील होता है जब भी आप इसे यूज़ कर रहे हो। एंड गाइस, आजकल के सिचुएशन में बहुत सारे लोग हैं ना डिवाइसेस के ऊपर कंटेंट वॉच करते हैं ओटीटी प्लेटफॉर्म की हेल्प से। सो यहाँ पे हमने इसमें वाइड वाइन सर्टिफिकेशन चेक किया तो इसके अंदर आपको वाइड वाइन L1 certification देखने मिलता है जिसकी हेल्प से आप ओटीटी प्लेटफॉर्म पे यहाँ पे हाई डेफिनेशन कंटेंट वॉच कर सकते हो। सो गाइस यहाँ पे जो डिस्प्ले है ना बहुत ही अमेजिंग आपको इस डिवाइस के ऊपर देखने मिलता है। एंड येस उसी के साथ हम बढ़ते हैं इसके सबसे क्रूशियल एस्पेक्ट की तरफ जो है इसका प्रोसेसर। सो यहाँ पे उन्होंने स्नैपड्रैगन का 778G प्रोसेसर इसके अंदर प्रोवाइड किया है, जो यहाँ पे बेस्ड है 6 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी पे। एंड येस यहाँ पे स्टोरेज को लेके अगर मैं बात कर रहा हूँ ना तो एट जीबी का रैम, वन ट्वेंटी एट जीबी का इंटरनल स्टोरेज भी उन्होंने प्रोवाइड किया है। एंड यहाँ पे हमने read and write speed test भी इसकी की, जहाँ पे हमें 518 एमबीपीएस का रीड स्पीड देखने मिल रहा था एंड 256 एमबीपीएस का राइट स्पीड देखने मिल रहा था। So guys read and write speed भी बहुत ही अच्छी आपको इस डिवाइस के अंदर देखने मिलते हैं। एंड जो प्रोसेसर है ना वो भी बहुत ही प्रॉमिसिंग है। सो अभी टाइम है इसकी बेंचमार्क टेस्ट करने का। तो यहाँ पे सबसे पहले हमने एंटी टू बेंचमार्क टेस्ट इसमें परफॉर्म की एंड यहाँ पे हमें ऑन एन एवरेज 5 लाख का स्कोर देखने मिल रहा था, जो बहुत ही अमेजिंग बेंचमार्क स्कोर है। एंड उसी के साथ यहाँ पे गीक बेंच 5 का भी बेंचमार्क स्कोर किया, जहाँ पे हमें 774 का सिंगल कोर स्कोर, 2908 का मल्टी कोर स्कोर देखने मिल रहा था। सो गाइस जो बेंचमार्क स्कोर्स है ना बहुत ही अमेजिंग इस डिवाइस में निकल के आते हैं। एंड गाइस अभी टाइम है इसमें गेमिंग टेस्ट करने का। तो यहाँ पे सबसे पहले हमने BGMI गेम इसमें खेला एंड BGMI गेम में यहाँ पे हमने सेटिंग रखे थे स्मूथ में एक्सट्रीम एंड यहाँ पे बहुत ही स्मूथली गेम प्ले यहाँ पे चल रहा था। एंड स्मूथ में एक्सट्रीम सेटिंग पे यहाँ पे आपको अप टू 60 FPS का फ्रेम रेट देखने मिलता है। एंड यस यहाँ पे इस पर्टिकुलर गेम में ना आपको कोई भी लैग एज सच महसूस नहीं होगा। So guys overall BGMI game बहुत ही अच्छी तरीके से इसमें चल रहा था। एंड उसी के साथ यहाँ पे हमने कॉल ऑफ ड्यूटी गेम भी इसमें खेला and call of duty game भी भाई बहुत ही स्मूथली यहाँ पे चल रहा था। यहाँ पे भी आपको अप टू 60 FPS का फ्रेम रेट देखने मिलता है एंड इस गेम में भी आपको एज सच कोई भी लैग महसूस नहीं होगा। सो गाइस जो गेमिंग परफॉर्मेंस है ना बहुत ही बढ़िया इस डिवाइस पे निकल के आती है। थर्मल्स को लेके अगर मैं बात कर रहा हूँ ना तो इतना ज़्यादा ये डिवाइस हीट नहीं होता है। अप्रॉक्सीमेटली 45 मिनट्स का यहाँ पे हमने गेमिंग खेला था, बट कोई भी हीटिंग इशू यहाँ पे मुझे महसूस नहीं हुआ। एंड फिर हम बढ़ते हैं इसके कैमरास की तरफ। तो यहाँ पे रेयर में उन्होंने 64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा प्रोवाइड किया है, 12 मेगापिक्सल का ultra wide camera and 5 megapixel का मैक्रो कैमरा एंड फ्रंट में यहाँ पे आपको देखने मिलता है 32 मेगापिक्सल का कैमरा। सो गाइस यहाँ पे आपको हाई रेजोल्यूशन कैमरास देखने मिलते हैं। एंड गाइस इसके पहले बहुत सारे लोग कंप्लेन कर रहे थे कि एम सीरीज में आपको 60 FPS का वीडियो रिकॉर्डिंग देखने नहीं मिलता है, बट गाइस ये पर्टिकुलर डिवाइस में उन्होंने रेयर एंड फ्रंट कैमरा से फुल एच डी 60 FPS का वीडियो रिकॉर्डिंग कैपेबिलिटी भी इंक्लूड किया है। एंड यहाँ पे आप रेयर एंड फ्रंट कैमरा से दोनों भी कैमरा से 4K एट 30 FPS भी वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो, जो बहुत ही बढ़िया बात है। उसके अलावा गाइज यहाँ पे आपको सैमसंग का सिग्नेटरी सिंगल टेक का भी फीचर देखने मिलता है, जहाँ पे अप्रॉक्सीमेटली 10-15 सेकंड्स का ये वीडियो रिकॉर्ड करता है, जहाँ पे आप डिफरेंट डिफरेंट मूवमेंट्स ये कैप्चर करके आपको यहाँ पे डिस्प्ले करता है। उसके अलावा गाइज एडिशनल सेटिंग्स में यहाँ पे आपको slow motion videos, macro mode, pro mode भी देखने मिलता है। एंड येस गाइज यहाँ पे इस पर्टिकुलर कैमरा की हेल्प से हमने कुछ सैंपल इमेजेस क्लिक किए, रेयर कैमरा से भी क्लिक किए, आउटडोर लाइटिंग कंडीशंस में भी एंड इंडोर लाइटिंग कंडीशंस में, जहाँ पे हमने normal mode, ultra wide mode का भी यूज़ किया एंड फ्रंट कैमरा से भी यहाँ पे हमने कुछ इमेजेस कैप्चर किए। सो गाइज नीचे कमेंट करके जरूर बताना कि यहाँ पे आपको इमेजेस की क्वालिटी इसकी कैसे लगी। सो गाइज जो कैमराज है ना मुझे पर्सनली इस डिवाइस पे बहुत ही ज़्यादा पसंद आया। एंड फिर हम बढ़ते हैं इसके यूआई की तरफ। तो यहाँ पे उन्होंने सैमसंग का वन यूआई 3.1 इसके अंदर प्रोवाइड किया है, जो यहाँ पे बेस्ड है एंड्रॉयड 11 पे। एंड यस, ये जो यूआई है ना बहुत ही स्मूथ यहाँ पे फील होता है। एंड यहाँ पे आपको इसमें कुछ प्री लोडेड ब्लोटवेयर एप्लीकेशंस भी देखने मिलते हैं जिन्हें आप बट ऑब्वियस यहाँ पे अनइंस्टॉल भी कर सकते हो। एंड उसके अलावा यहाँ पे उन्होंने सैमसंग पे का भी ऑप्शन इंक्लूड किया है, क्योंकि इस डिवाइस के अंदर आपको एनएफसी का भी फीचर देखने मिलता है। सो गाइस, जो सैमसंग का वन यूआई थ्री पॉइंट है ना बहुत ही रिफाइंड यूआई है एंड बहुत ही ऑप्टिमल परफॉर्मेंस आपको इसमें देखने मिलेगी। एंड गाइस, फिर हम बात करेंगे इसके स्पीकर की। तो यहाँ पे उन्होंने डाउन फायरिंग स्पीकर इसके अंदर प्रोवाइड किया है। तो यहाँ पे मैं एक सैंपल वीडियो प्ले करूंगा जिसमें आप सुन सकते हो इसकी साउंड क्वालिटी।
Feeling like we could not be, we could not last. On my knees, on my bed, and I'm done with this feeling. Keeping like we were happy. Now a moment's passed. Underneath these.
So guys, जो साउंड क्वालिटी है ना बहुत ही बढ़िया यहाँ पे निकल के आती है। हालांकि डुअल फायरिंग स्पीकर उन्होंने प्रोवाइड किया होता ना तो भाई यहाँ पे मज़ा ही आ जाता। खैर कोई बात नहीं, अभी हम बढ़ते हैं इसके बैटरी की तरफ। तो यहाँ पे उन्होंने 5000 mAh की बैटरी इसके अंदर प्रोवाइड की है एंड ये पर्टिकुलर बैटरी ना 25 वॉट्स का फास्ट चार्जिंग यहाँ पे सपोर्ट करता है। आउट ऑफ द बॉक्स आपको 15 वॉट्स का पावर चार्जिंग ब्रेक देखने मिलता है। एंड येस, यहाँ पे 5000 mAh की बैटरी है, तो टिपिकल यूसेज सिनेरियो पे पूरा दिन आपको इसकी बैटरी लाइफ यहाँ पे चलने वाली है। सो गाइस, ये जो पर्टिकुलर डिवाइस है ना Samsung M52 5G, the best device मैं बोल सकता हूँ एम सीरीज़ का, क्योंकि हर एक चीज़ जो आपको रिक्वायर्ड थी ना वो सारे फीचर्स उन्होंने इसके अंदर प्रोवाइड किए। एंड अभी हम आते हैं इसके प्राइसिंग की तरफ। सो गाइस, प्राइसिंग बहुत ही ज़्यादा इंप्रेसिव रखी है। सो यहाँ पे हमारे पास जो वेरिएंट है ना eight G B RAM one twenty eight G B internal storage के साथ, इसकी प्राइसिंग है rupees twenty seven thousand nine hundred ninety nine. And yes guys, यहाँ पे जो अमेजॉन ग्रेट इंडिया सेल है ना उस पर जो कैशबैक है या फिर क्रेडिट डेबिट कार्ड्स पे जो ऑफर है ना, उसके बाद ये डिवाइस आपको अवेलेबल मिल जाएगा सिर्फ और सिर्फ twenty five thousand four hundred ninety nine rupees की प्राइस में। सो गाइस, प्राइसिंग बहुत ही ज़्यादा इंप्रेसिव है। एंड इसका और एक लोअर वेरिएंट भी आता है जो आता है six G B RAM one twenty eight G B के इंटरनल स्टोरेज के साथ एंड उसकी जो रेगुलर प्राइसिंग है ना वो है rupees twenty five thousand nine hundred ninety nine. And yes, Amazon great India sale पे कैशबैक एंड जो कार्ड ऑफर है उसके बाद आपको ये डिवाइस मिल जाएगा rupees twenty three thousand four hundred ninety nine. So guys, pricing बहुत ही ज़्यादा इंप्रेसिव है। स्लिम डिवाइस है, फाइव जी इलेवन बैंड्स आपको देखने मिलते हैं, 120 हर्ट्ज का डिस्प्ले भी उन्होंने प्रोवाइड किया है। सो गाइज, ये जो पर्टिकुलर डिवाइस है ना बहुत ही बढ़िया डिवाइस है एंड अगर किसी को इस पर्टिकुलर डिवाइस को चेकआउट करना है या फिर परचेस करना है ना तो लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ड्रॉप कर दूंगा, वहां पे जाके आप इसे परचेस कर सकते हो। एंड गाइज, बस यही था आज का वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसी ही टेक रिलेटेड अनबॉक्सिंग के लिए प्लीज सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। और दोस्तों और एक इंपॉर्टेंट बात, प्लीज मेरा फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज भी लाइक कीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।